Hello Friends, Welcome to AB Classes मैंने एक चेप्टर स्टार्ट किया था Cam and Follower का इसका मैं नेच्ट वीडियो लेके रहाएं जिसमें मैं एक Cam profile कैसे जनरेट करते हैं कैसे बनाते हैं यह बताऊँगा इससे पहले मैं Cam and Profile के एक इत्रोडक्शन वीडियो जाँ चगाँ जिसको आप मेरी description box में link दूँगा वहां से जाकर देख सकते हैं या फिर मेरी एक केमेंट follower के नाम से playlist बनी हुई वहां से जाकर भी देख सकते हैं या theory of machine के नाम से बनी हुई उसमें जाकर भी देख सकते हैं तो स्टाट करते हैं आज का वीडियो जैसा कि हम जो आज बताने वाले हैं follower moves with uniform velocity uniform velocity अगर ऐसा question में लिख किस्टन में note so होता है the follower moves with uniform velocity during the both outer stock and return इसा लिखा आएगा तो अपने पैचान जाएंगे कि इसमें uniform velocity is relative अपना camera profile बनाना है तो इससे पहले आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब कर लें बैल आइकोन को दबा लें जैसे कि आने वाले मेरे वीडियो की notification आपके पास पहुंच सकते हैं तो इस्टाट करते हैं आज का वीडियो पहले एक्जामपल देख लिए आपके मेरे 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 मेर रेडियस दी है 50 mm ठीक है 50 mm पांस सेंटीमिटर चारी सेंटीमिटर अब लिख रहा है दा फॉलोवर मुव्स बित यूनिफॉर्म वेलिसिटी डूरिंग बोथ आउट रिटा रखने रहा है जो मैं रेट से कर दिया है से कि आपके यादा है यूनिफॉर्म वेलिसिटी ठीक है अब नेक्स लिखा ड्रॉदा प्रॉफाइल अब दा केम भेंड एक्सेस ऑफ फॉलोवर पासेज थ्रोदा एक्सेस ऑफ दा केम साब जो फॉलोवर की एक्सेस है वो एक्सेस के से पास हो अब इसके बात जैसा की निम्रिकल में करते हैं आप उन सबस्प्वेले गिवन लें गवन दिया आउट्र तॉर डिग्री सिस्टी डिग्री दोवीन दिया तु टेन डिग्री अब नीचे दिया फॉलोवर की डामेंशन हर चाली सेम और जो मिनियूम रेडियूस आप दिखें पचास यह होगा गेवन अब इसके बाद आपन क्या करेंगे इसको इसको कॉंस सबसे पहले जो एंगल है उसको यह सिंपल परथे हैं 10 क्योंकि अपना सरक्ल छोटा हो जिससे कि हमारा बनाना इजी यो पेज पर क्योंकि आपने यहां पर 10 डिग्रीज कल तुमान लिए 0.5 सेंटिमेटर अब अगर तो हमारा जो सरक्ल होता टोटल कितना होता तुमान आपने 10 डिग्रीज कल तुमान लिए 0.5 सेंटिमेटर तो हमारा आएगा 18 सेंटिमेटर इस तरह 60 डिग्रीज को मारा अगर कंवर्ट करेंगे तो आएगा 3 सेंटिमेटर और 30 डिग्रीज करेंगे डोईल जो दिया है वह जाएगा 1.5 सेंटिमेटर जो यहां कंसिडर किया उसके सबसे कनवर्ट कर लिए अब फर्स्ट चलते हैं ड्राइंग की ओर मैं इस वीडियो में स्टेप बाई स्टेप बताने वाला हूं कि एक एक लाइन से एक कैसे ड्रॉ करें जिससे आपको किलियर हो सके जैसे स्टेप फस्ट लि इस तक पॉइंट लगा देंगे किता तीन सेंटिमीटर का कि आपन यहाँ पर सो नहीं कराएंगे तो 5 शेंटर एज से टी 1.5 संटीमेटर मार्क कर देंगे फिर दिए है रिंटर स्टॉक एड टिपी 60 डिग्री कित्ता होता है जो सेंटीमेटर सेंटिमेटर मार्क देंगे रेमेनिंग बचा हुआ पर मार्क कर दिए वह हो जाएगा तेन पॉंट फाइब तैन डिगरी सिखिए लेकिन आपन जो स्किल पर जो आपन सो कराएंगे वह एंगल में सो कराएंगे अपन जो सेंटीमेटरों नहीं कराएंगे, इसलिए यहां दोग आउट स्टोक सिक्स्टी डोइल थार्टी और एक और दिया है कुश्चन में 40 mm इसको सेंटीमेटर में आपन सो करा रहा है तो 40 mm को आप दस से भाग देंगे तो बचेगा 4 cm अब एस से बर्टिकल की दिसामे यह बाई 4 cm यहां मार्क कर देंगे यह लाइन कितने खीचेंगे चार सेंटीमिटर और इधार एक लाइन आपन बाड़ एस में किसके बराबर एक्स के बराबर और इसको यहां से किलोच कर देंगे तो एक रेक्टेंगलर तयार हो जाएगा अब क्या करेंगे जो हमारा एस है यह से एक बर्टिकल लाइन सीधा उपर मिला देंगे इस तरह टी अब जो हमने रेक्टेंगलर बास उपर बता चुके हैं जो बॉक्स कैसे बनाया अब जो हमने ए से एस तक अपने जो बनाया है इसको अपने को 6 पार्टमेंट वाइट कर लेते हैं क्योंकि 60 डिग्री दिया है और इसी तरीके से बन जाएंगी ठीक है तो लेकिन अपने को यह छो कितनी हैं तीन सेंटिमेडर से एह तक 303 कितने भां करना चेख तो पॉंट 55 पीन क्या करेंगे यहां पर ऐसा मार्क कर देंग यह न से यहां तक उतने ही पार्ट इसके और गठेंगे और इसको मार करतेंगे 0123456 तीक है अब जो यहां पर मार्किंग में डस लगाकर यहां पर मार्किंग करतेंगे और नीचे जो भी लिखा वह एक बार लिख लेंगे यहां । जेव इसको डिवाइड कर लेंगे। इसको इसको भी इसके तो उगे सरी यूपर की। पहले 1 2 3 4 5 6 जो हमने पॉइंट किये थे वहां से वर्टिकल उपर की ओल लाइन डाल देंगे इससे भी सेम डाल देंगे आप क्या करेंगे दिस लिखा दिन ता फॉलोवर मुव सुथी उनिफॉर्म वेलोसिटी कैसा है उनिफॉर्म वेलोसिट ड्यूरिंग आउट स्टोग और दिस्पलिस्ट्वैंट ड्याग्राम कंसिस्ट और यह उपन देंगे एह से वहां गरेंगे यहां लाइन खिछ देंगे यहां पर एक वर्टिकल सीधा कीच देंगे ऐसे पी मिला दिगी अब जो कट मार रहा जो वाट्रिकल हमाई लान है हरे पृत्ते एक पॉइंट से वर्टिकल लायनी खीची हुए अपने यहापर ओहरे कैन दग्विया यहाँ पर कट कर रहा है यहाँ पर इस तरह इसमें भी कट कर रहा है तो उसको नम्मरिंग दें देंगें यहाँ यहाँ प पता चुक्क क्यासे ड्रोग करना तो यह नम्रिंग देदी और यहाँ पर सीधा वर्टिका एक लाइन कीजिए इदर सीधर खीजिए और नम्रिंग देदी इस तरह यह क्या होता है इस दिस्प्लिस्मेंट डाइगराम में वह हमारा कम्प्लिट रहा था ए जी एच पी एक्स यहाँ पर एक्स बना लें आप मैंने ऊपर बनाया हुआ था आप मैं देखा हुआ एजी एच पी एक्स तो हमारा यह डिस्प्लिस्मेंट डाइगराम कम्प्लिट होता आप नेक्स्ट जो हमारा पाड़ दिया उसको आपने कम्प्लिट करते हैं केम प्रोगाई साइंस एक पाद याद रखें जो मैंने अभी स्टेप बाई स्टेप बताना ऐसे आपको स्टेप बाई स्टेप एक्जाम में नहीं बनाना आपको एक एक डाइगराम बनाना है वह मैंने आपको बताने के लिए सीखने के लिए यह सिखाने के लिए मैंने बनाया हुआ स्टेप बाई स दिख रहा है इस तरह का एक complete एक बार में पूरा पनिस डियागराम बनाना है नेक्स्ट करते है प्रोफाइल आप दा केम भेंदा एकसेस फॉलोवर पासिज तरू दा एकसेस आप दा केम जो हमारा केम की एकसेस है और फॉलोवर की एकसेस से एक ही एकसेस हो तो अपने को क्या करना है उस पर अपने क्या करना है तो अपने को step by step इसमें भी बताते हैं जैसा कि फर्स्ट step इसमें अपने को circle ड्रो करना है ड्रो बेस circle with radius equal to the million radius of cam cam की जो radius given है question में 50 mm उसको कोई वी एक center माल लिए अपन ओ एक center माल लिया और पचास है मनला 5 cm का arc लेंगे अपन 5 cm क्या लेंगे आर्क लेंगे परकार से ड्वाइडर से और यहां रखके एक पूरा circle बना देंगे फर्स्ट ट्रब में क्या खड़ेंगे सिर्फ point पर रखके circle बना देंगे और यह access बना देंगे ठीक है यह बाइवाइवा बना देंगे अब next step में क्या करेंगे रखके बनाने के बाद जो next step उसमें हमारे इस्ट्रोक दिया और रिटन जो हमारा डोइल स्ट्रोक दिया 30 डिग्री और रिटन स्ट्रोक दिया था 60 डिग्री जिए हम उपर के वाले हमारा displacement डायर्म उसमें बता चुका हूँ ठीक है ज अब सबसे पहले ओ से एक मार्क जो है यहां पर अपने एक परकार रखेंगे 90 डिग्री यहां पर होगा परकार का 90 डिग्री यहां पर परकार का बेस जो नीचे का यहां होगा जो परकार फर going center प्रकेंगे त्नी जो हमारा चांद है इसको उसको यहां पर रखेंगे यहां पर 90 डिग्री आ चांद का यहां से इधर कियूर मेचर करें लाइनल कितना करेंगी कितना कर देगे 30 दिग्री ऐसा पॉंट हम लगा देंगे फिर इस पॉंट से इस पॉंट तक T से P तक कितना मेजर कर देंगे 60 डिग्री है न तो इस तरह यह ऐसे फॉंट लगा देंगे इस परफ़ परफ़एर प्हले एंगल मेज़र कर देंगो हैं Growing Pencil फूरा यहाँ सेlläकेिंगे इन दुन के लायं से दो करेंगे पूरा थार्टे फ्रेहां से आता 60 डिग्री एक पॉइंट मार्क कर देंगे ऐसे जो पॉइंट उपर दिया है हमारा ए ओ एस एंगल होयागा एसे एस था क्या था 60 डिग्री एस से टी था 30 डिग्री टी से पी था 60 डिग्री ए में ऊपर देख भी सकते हैं तो याद रखें तो इसको मार्क करने वाद नेक्स स्टेप पर बढ़ेंगे नेक्स स्टेप में का डिवाइड दा एंगलर डिस्प्रेश्मेंट डिउरिंग आउट्र स्टॉक डिटान स्टॉक इंटूप इंटूदर एस सेम नंबर विक्वल पार्स अब तो क्या करना है जो हमने डिस्प्लेश्मेंट डिग्राम बनाया था मैं दिखा देता हूं उसके सेम अपन को इसके भाग करना है यह से एस जो हमारा सिश्टी डिग्री है क्योंकि हमने जो डिस्प्लेश्मेंट डिग्राम में सिक्स पार्ट किये तो हमें यह से तक कितने कर देंगे तो सीदी लाइन खीच देंगे यहां से जो लाइन खीच रह revenue फर दोड़ी बढ़ा खीच पर इसदियार के कई्ष नवार के बाइन तो तरह ब्लत खेंगे इट्स यह था. थोड़ा चोटा प्र थोड़ा बड़ा जैसा कि इडी में अपने सीखा होगा के तो अपने इस तरह जी मैंने बनाएं एक छोटा फिर बड़ा फिर बड़ा फिर बड़ा इस तरह लाइन खीच दें कहांसे कौन से पार्ट से जो महार सिख डिगरी का एंगल है उसको मैं सिख पार्ट में डवाइट किया है वहाँ से यह चांदा से आप डवाइट करने ही जी तरीके से यह पॉइंट लगाने 1010 डिग्री पर यह लाइने कीच लें जिस तरह मैंने छोटी बड़ी फिर बड़ी फिर बड़ी इस तरह खीच हुए सेम पार्ट अपने यह आउट स्टॉक के के सेम रिटन स्टॉक के करेंगे तो ट से पी है सेम पार्ट 1010 डिग्री के इधर कर देंगे जो नम्मरिंग इधर दी है 0 से 6 उसको यहां से क्या करेंगे जो यहां पॉंट देख रहा है जहां से 60 डिग्री है यहां से यह टी से उसको जीरो, डैस, बन डैस, 2 जाatelli, फिर, से में कर देंगे, जीरो से 6 हो गए, फिर जीरो डैस से 6 ता, से में रमम डैस, पार्टंटन। चुरहा रहा है प्रोफाइल बनाने में थीक है तो याद रखें यह जो पार्ट है उटो बर्फाइल 2000 पार्ट करें सेम डिस्प्रिस्मेंट डाइगराम उसमें सेम पार्ट हो गए ठीक है तो यह लाइन हमने बताई किसी तरह किसी चोटी एक बड़ी चोटी बड़ी जहाँ पर पॉइंट हमारा 1010 डिग्री पर लगा हुआ एक रिकान जो और इन जो पॉइंट को अपने जैसे जैसे जॉइंट करना था मैं कर चका हूँ नौ सेट ऑप बन वी टू सी टीडी एटीसी और अगर यह क्या होता बन वी तूसी टीडी फोर इव एप और शिक्स जी यह अपने कैसे चाठ गिति अपने याद रखा रहे हैं यसे कि अपने displacement diagram है उसमें किये थे बैसे ही मैं बता देता हूं इसको समझा देता हूं कि फ्रेंट से cut बताता हूं मैं कैसे draw करना है first यसे o है o और यह एक ही point तो यहां से 1 यह दिख रहा है यहां पर 1 यह point दिख रहा है आपको यह point है और b point का जो cut है cut point है वाला तो हमें एक परकाल लेना है यह यहां से बी-point तक का रख लेना और उस पर हमारे पर mark करना है जो हमारा profile बनागा जैसे जो बन से बी का क्या लेंगे पॉंट लेंगे, यहां बन पर रखेंगे इस बाले है, और जो लान हमआदे एक्स्ट्रा निकाली ओई थे, उसपर कट लगा लेंगे जैसे कट मिल गया, अब next पर क्या करेंगे 2 से c का पॉंट लेंगे यहां से जैसे 1 से B का पॉंट लेका अपने उमार्क कर दिया अब इस 2 पॉंट दिख रहा है यहां से 2 से और यह C दिख रहा है किसी तरह 3 instrumental है 3 से टक का अर्क लेंगे और जो हमाई 3 वाली पॉइंट उस पर करर दें इस तरह 4 से D का लेंगे 5 से F का लेंगे 6 से G का लेंगे इस तरह से Arc लेकर उस तरह सेंक हो से पॉ Dell पर है have इसके लावा कुछ नहीं करना आपको, जैसे मैंने बताया आपको कैसे मेजर करना, 1-C, 2-D, ठीक है, 1-B, 2-C, मार करके displacement diagram से आपको इस पर कट मानना है, यह जो हमें point मिले हुए, G, F, E, D, C, B, यह हमें displacement diagram से मिले हुए, क्योंकि यह वो diagram नहीं पढ़ा रहा है, ठीक है, अब यह वाला step आपको जब A कट करने है, यह आर्क लगा लें, इसके बाद जो next step है, वो easy है, इसको मैं बताता हूँ, next step में क्या करना है हमें, तो परकार यह अडवाइर होता है, उसको यहाँ पर center, center इसको मानना है, जो first point है, इस point देख रहा है आपको, फर्स आर्क लगाया ठीक है, one, two, three, इधर से mark करते जाएंगे, इधर से बन, इधर से बन मानेगी, ठीक है, तो देखो, B वाला point है, यहाँ से center माना है, इसको यहाँ से arc करना है, इससा start किया, पूरा एक circle बनाते जाएंगे, कहां तक, पहले इस line कर, क्योंकि A जो line है, इस same हो जाएगी, यहां इस तरह आपने second वाली करेंगे, यहां से यहाँ से खिषती होई आएंगे, कहां तक आएंगे, दूसरी वालाइन तर, इस तरह सारे point आपन सेम लाइन पर खिष देंगे, next आपको दिखाता हूं, जैसे मैं first line में रहे थी, B वाली लाइन खिषी कहां तक, यह पहले line तक, ज इस line तक, F वाला circle कहां खिषेंगे, इस line तक, G वाला circle कहां खिषेंगे, इस line तक, जैसा आपको देख रहा है, देखो मैंने, B वाला इसको center माना, और B वाला line खिष दी, first line तक, C वाई लाइन खिष दी, जो M point थी होँहां तक, B वाई लाइन खिष दी, इस तरह यह जो line ह आपको समझ में आ रहा है, कौन सी line कहां तक, आपको समझ में आ रहा है, F y line लास्ट वाली कहां तक, यहां तक, F y line का second last, D y line, तो इस तरह है, और आपको क्या करेंगे, जो ऊपर जो एक line जमरेट हो गई, आपको यहां से, A y, A y जो हमारा distribution diagram में क्या है, follower, follower का किता dimension दिया, 40 cm, मलब 4 cm तो, यह से ओ, 4 cm अपन खीच देंगे, एक line, ठीक है, और जो हमारी line गुझ रही होई है, उसको अपको से small letter में इसको नम है, जैसे by line यहां से कुछ दिया, इसको small v दे दिया, c y line यहां से कुछ दिया, d y line, small d e y line, small e, f y line, small f, g, यहां पर यह by दिया हुआ, ठीक है, इस तरह है, इसको numbering दे देंगे, यहां पर इन numbering दे दिया, यह हो गया follower हमारा, और यह सारे point यहां पर इसको नम है, जो हमारे, आपने देखा होगा, जो displacement diagram यहां पर एक numbering दे हुए, मैं देखा देता हूँ, यह जो numbering दे हुए, भी c d e f g, इस तरह इसमें जो numbering दे हुए, p n m l k j p, same numbering हमें उस cam profile में भी दी हुए है, इससमें देखा हुआ है, तो same numbering देना, जो लिए यहां पर देंगे point यह point आप, इसम उस पर भी so कराना है, देखे, same numbering यहां पर भी देखे, h j k l m m, point यहाद रखे, यह बाला point है, पहला a, फर a point है, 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 एक a point 1500, जो भी हमारी line cut, cut कर रही है, जो हमने दंबीन निकाली इन पॉइंटों को एक दूसरे से मिलाते हुए यह दीक तरह है मिलाते हुए यहां पर एक प्रोफाइल जान रिखते हैं ठीक है तो यह समझने आगा यह फॉलोवर हो गया चाली समय का और जी पॉइंट कैसे हुए यह भी मैंने बता दिया अब इसके बाद क्या करना जो हमार ओरर लेड़ी करब आया हुआ है वो सर्कल बना हुआ है इस पर डार कर देंगे सीधा डार करते वह यहां से इस फॉंटनों को भी सिधा आप उन मिला देंगे और जो यह IFा खाली इसको भी कंप्लीट मिला देंगे तो इसको बोलते केम प्रोफाइल एक केम प्रोफाइल इस तरह हमारी जनरेटर आती है नाई फेज फॉलोवर है इसको थोड़ा ड्याइन दार ऐसा नाई फेज बना दिया है चालीस है में होगा यह नंबरिंग देदी इस तरह आपको जो हम आपको सीख लें फिर आपको इस तरह का एक डागराम कंप्लीट बनाना है जो कि एक्जामेट डिस्प्लेस्मेंट डागराम और यह केम प्रोफाइल आपको जनरेट करके दिखाना है तो फ्रेंड्स हमारा वीडियो आज का पसंद आए तो लाइक करें शेर करें अगर आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लेंगे बैल आइकोन को दबाएंगे तो हमारे जो भी वीडियो बनाता रहता है वो आपको पस पहुंच जाएंगे नोटिफिकेशन पहुंचेगा तो आप उसको वीडियो को देख सकते हैं फ्रेंड्स आज का वीडियो पसंद आतो लाइक आज करोंख तो हमारे जडियो दुकरा तेख सब्सक्राइब कर ले आतो देख समय जारे बत्ख 25 करेंचेव आतो हम एियो आ praàng जो इनकी जाला मनाता है वीडियो को न थीडियो Woo 003 cycle